Good afternoon to all of you, आज का जो आपका topic है वो है dictation का topic और conjunction का topic इसके अंदर हम पढ़ेंगे जैसे कि SST के काफी सारे exams के अंदर क्या होता है कि spelling error का एक question बनता है कोई भी spelling जैसे या simple से simple spelling ये लेके चलिए कि 12th की spelling क्या होती है हम लोग उसी में mistake कर देते हैं ठीक है तो आज के जो session है इसके अंदर हम ये पढ़ेंगे कि spelling की error कैसे कैसे होती है और उनको हमें कैसे improve करना है Very good afternoon Madhu Sharma, very good afternoon इसके अंदर देखिया जैसे कि 12th की spelling मैंने आपको बताई सबी एक बार देखेंगे कि 12th की spelling होती क्या है जदा तर students तो यह लिखेंगे कि T W E L T H लेकिन यहाँ पे हमने T W E L F T H 12th की spelling में F आता है ठीक है इसी तरीके से जैसे normal आपको बोला जाएगा कि tuition की spelling क्या होती है Good noon Very good afternoon Amit Sharma 12th और tuition की spelling आपकी क्या रहती है T U I T I O N tuition ठीक है Lieutenant की spelling क्या होती है Limousine की spelling क्या होती है First of all तो यही बताऊ कि आपका LKZ की full firm क्या होती है Mangas यादा हो very good afternoon Are you enjoying the session Like, subscribe and share the channel And now आपका रहता है 12th tuition ठीक है LKZ की full firm क्या लोगों को पता नहीं होती की LKZ की आपकी full firm क्या होती है UKZ, LKZ L से आपका रहता है lower और U से रहता है upper ठीक है तो LKZ की full firm में क्या हो जाएगा Lower Kindergarten यहाँ पे आपका गार्टन होता है Garden नहीं होता Lower Kindergarten, Upper Kindergarten ठीक है अब यहाँ पे आपका रहता है सब भी लोग जो भी students एप से जुड़े हुए है Very Good Afternoon, Avnit आप सब भी notes प्रिपेर करते चलेंगे साथ साथ Very Good Afternoon, All of You एप से भी काफी reply आ रहे हैं Very Good Afternoon अभी आप लोग notes प्रिपेर करते चलेंगे जसे कि जो भी spellings आपको बताई जा रही है उनको आप note करते चलेंगे ताकि एक collection हो जाए आपका spellings का और एक तसर्मा Good Afternoon, Dear ठीक है यहाँ पे आपको कुछ spellings recite कराई जाएंगी जो कि आप अपनी notebook में लिखेंगे ठीक है After that आप उनको match करेंगे कि क्या आपने सही लिखा है या गलत लिखा है Vijayatree, Very Good Afternoon Very Good Afternoon, Dear सबसे पहले लिखेगा Lieutenant Vivek Singh, Very Good Afternoon Lieutenant उसके बाद लिखे Limousine अपनी notebook के इस सिरे में आप spellings लिखेंगे और correct spelling जब मैं आपको slide दिखाऊंगी तब आप उनको correct करेंगे और फिर आप देखना कि डिक्टेशन के लेवल में आप कहां पे हो Mukesh Sarma, Very Good Thank You and Thank You Now Write down spelling number one Lieutenant Devindra Kumar Rajput Good Afternoon, Dear Bhavya, Good Afternoon And Now Lieutenant ये आपकी Lieutenant की spelling रहती है ठीके, L-I-E-U-T-E-N-A-N-T होता है इसमें आप ये ध्यान रखेंगे इसी तरीके से रेखेंगे जैसे हम बोलते हैं भई सुप्रिडेंट आ गया है ठीके, वो सुप्रिडेंट नहीं होता है उसको हमने बिगाड दिया है वो word आपका ये था सुप्र-इन-टेंडेंट यानि कि टेंडेंट होती है पावर और जो पावर में आपका सुपर है वो क्या है सुपरिंटेंडेंडेंट है विकी संग्वान गुद अफटर्णून सुपरिंटेंडेंट ठीके, ये होता है आपका जो आपूपुरिजर्ट सुपरिजर्ट बोलते हो ना वह सुपरिंटनेंट होते हैं, ठीक है ? लिमॉजीन एक गाड़ी का नाम है मितरादी छतरी सौंग में ॏ और देखी ओगी लिमॉजीन गाड़ी है लंबी सी होती है उसकी सपैलिंग लेकते लिखते चलिए अच्छा एक स्पैलिंग आपकी यह है वेक्यूम की स्पैलिंग वेक्यूम की सही स्पैलिंग क्या होती है आप फर्स्ट से लेके ट्वेल्स तक गलत स्पैलिंग आप लिखते आ रहे होते है वी ए सी यू यू एम होती है वो वेक्यूम इसमें डबल यू आता उसको आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे vacuum V-A-C-U-U-M होती है vacuum की spelling Hello Preet I hope you will enjoy the session keep joined with us Good afternoon Avnit Kumar देखिए कुछ spellings हैं जो मैंने आपके लिए ready करी हैं अभी dictation मेरी आवाज में और आपके receive करने में काफी difference है तो आप सीधा उन spellings को not कर लेंगे ताकि आपके लिए वो beneficial रहेगा और वो spellings आपको अपको अमेशा दियान रखनी है वो most repeated spellings है Hi Hers यह देखिए lieutenant L I E U T E N A N T होती है आप not down कर लेंगे इनको lieutenant की spelling इसमें भले ही हम leftident बोल देते हैं होता है इसमें lieutenant L I E U होता है इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे बस ठीक है Hi Pooja आप सभी इनका notes बना लेंगे ठीक है इसके बाद है limousine L I M O U S I N होता है limousine 10 में 20 Okay Okay अंस देखिए lower kindergarten यह अपका था LKZ की full form Okay पंकर जत्री Hemrase Hemrase होता है रख्च्राव खून का बहजाना यह अपका रख्च्राव होता है ऐसे सुनने में आता है कि उसका brain hemrase हो गया Like that तो यहां पे देखिए Hemrase H A E M O इसको आप तोड़के याद कर लेंगे Hemrase Hemrase Okay Okay Please Just not down the spellings And now Giraffe G I R A F F V इसमें आपका confusion हो जाता है F और single F और double F का ठीके Giraffe आप देखिए आपका है Squirrel S Q U I Double R E है Double R E L होता है यहां पे आपका double L देखिए आपसे spelling error पूछी जाती है एक है आपका psychology P और S जहां भी आपके silent रहते हैं उसे S ही पढ़ा जाता है देखिए B और T जहां एक साथ रहेंगे उसे T पढ़ेंगे जैसे कि आपका normal लिए लिख दिया जाए D O U B T यहां पे B और T को एक साथ पढ़ा जाएगा और T पढ़ेंगे हम इसको यह doubt पढ़ा जाएगा इसी तरीके से यहां पे देखिए D E B T यदि लिखा हुआ है तो इ जहां पे देखिए जहां कहीं भी आपका P और S इकठा होता है उसे हम S पढ़ते हैं जहां कहीं भी आपका P N इकठा होता है उसे हम N पढ़ते हैं जैसे कि निमानिया की स्पैलिंग देख लीजिए साइकोलोजी की स्पैलिंग देख लीजिए ठीके और T S जहां इकठे आते यहां पर S पढ़ते हैं, जैसे कि Tsunami की spelling P से सुरू होती है, ठीक है? Pseudo-Podia, Pseudo-Nim, यह P से सुरू होते हैं, लेकिन P और S यहां पर ही कठा होता है, इसलिए हम उसको S पढ़ते हैं, ठीक है? And now, look at this, Saikolozy, ठीक है? P और S को S ही पढ़ रहे हैं, यहां पर देखी, symmetric symmetric होता क्या है जैसे कि आपका ये board symmetric है इसको बीच में से कार दिया जाए तो दोनों साइड आपका सेम सेम मिलता है then it is symmetric human body जो होती है वो symmetric होती है बीचों बीच से यदि कट करा जाए तो दोनों तरफ same part रहते हैं तो ये भी आपका symmetric रहता है good afternoon संगीता लांबा and now satellite इसमें भी आपका L single है या double है इस चीज पर confusion होता है आपका SSC के अंदर question कैसे बनता है इसमें एक ही word को तिन चार तरीके से आपका लिख देंगे जैसे कि definite है definite की spelling को वो क्या करेंगे एक option आपका ये बना देंगे ठीके एक option आपका बना देंगे ये लिखेंगे और एक option आपका रहेगा ठीके और आपको choose करना है कि इन तीन spelling में से कौनसी वाली spelling सही है ठीके गुद आफ्टरनून गुद आफ्टरनून डियर तो यहाँ पे आपका रहेगा definite की जो spelling होती है एक बार पूछी भी गई है ये definite ठीके ये अपकी definite की spelling रहती है गुद आफ्टरनून एवरिवन अब भी थोड़ा सा सीखने पर भी focus करेंगे आप लोग देखिए symmetric में हमने बताया कि double M होता है और satellite में double L होता है ये होता है पास्चराइजेशन ठीके पास्चराइजेशन में क्या होता है पास्चराइजेशन एक ऐसी process होती है दूद की सुद्धी करण की process होती है और ये process होती है जैसे कि आप कोई भी दूद की packet लेके आते हो उसके उपर लिखा होता है पास्चराइज्ड मिल्क तो pasteurized milk के अंदर यानि की गरम करके ठंडा करने की जो process होती है वो होती है pasteurization तो pasteurization एक दूद के सुधी करण की process है और हमारे English के अंदर इसकी spelling के उपर SST का बहुत ही ज़्यादा खास ध्यान है और काफी pet spelling है ये pasteurization बहुत बार पूछी गई है ठीक है इसके बाद आपका है ये थोड़ा रब हो गया है गोरिला एक गोरिला आपका है जानवर और एक गोरिला होती है युद कला ठीक है यहाँ पे गोरिला जो है वो है जानवर एक जानवर का नाम है गोरिला ये आपका गोरिला जानवर है उसकी spelling में डबल ल आता है और ज युद कला होती है उसकी spelling different होती है जो आपको next slide पर मिलेगे next है pharmaceutical pharmaceutical होता है दवाओं से related hello रेखा सौनी hello पंकर जत्री thank you thank you very much now pharmaceutical pharmaceutical में आपका क्या है जो दवाओं से related होता है इसमें ये द्यान रखना है ये आपका shoe पड़ा जा रहा है ठीक है pharmaceutical and now this one is the most different चकोसलोवाकिया इसको एक बार छोड़ देंगे अभी देखिए Shakespeare की spelling Shakespeare की spelling आपकी कह है S-H-A-K-E-S-P-E-A-R-E Shakespeare और एक slide आपकी ओर है इसके अंदर भी कुछ words है एक बार जिनको screenshot लेना रहेगा एक बार screenshot ले लेंगे अवनीत आप समझ पा रहे हो जो बैंकिंग की students हैं प्लीज रिप्लाई करें अवनीत आप समझ पा रहे हो M-K-Mukais-Kumar आपको भी समझ आ रहे हैं I think Okay Now look at this hemoglobin Hemoglobin की जो आपकी spelling है इसमें भी H-A-E ये starting से आपका पूछा जाता है Hemoglobin Maintenance Maintenance में आपका ये होता है कि T के बाद A लगाएं या E लगाएं Confusion ये होता है Maintenance Maintenance Okay, thank you Maintenance Maintenance की spelling में आपका T के बाद E रहता है Next है Refresorator Refresorator R-E-F-R-I Refresorator Z-E-R-A-T-O-R Refresorator Mukis Sarma Pooja Are you getting? Okay Kanchenjunga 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 की spelling भी आपकी पूछी गई है CHSL में लास्ट ये पूछी गई थी यहां पे देखिए Rhinosaurus Rhinosaurus ये जो टर्म है वो एक सिंग वाले गेंडे के लिए यूज होती है Rhinosaurus यहां पे देखिए Rhinosaurus इसको आप राइनो होता है वैसे तो लेकिन इसको याद रख लेंगे रहीनो R-H-I-N-O-C-E-R-O-S Rhinosaurus आप पेन और नॉट्बुक लेके बैठेंगे और अच्छे से नॉट करेंगे ताकि आपके पास एक स्पैलिंग का कलेक्शन हो जाए उसके बाद देखिए C-A-S-S-E-T-E यहाँ पे यह E-T-E है ना इसको थोड़ा सा अच्छे से आप याद रखिए ताकि क्योंकि सिगरेट में भी आपका यही यूज होने वाल है C-A-S-S-E-T-E ठीक है उसके बाद आपका है सिगरेट सिगरेट की स्पैलिंग आप देखिए सिगरेट ऐसे याद रखिएंगे सिगर पीने के लिए सिगर होता है तो C-I-Z-A-R सिगर और जो E-T-E अमने इस कैसेट में लगाए था वही वाला सेम है ओके सिगरेट और 8 सिगरेट ठीक है ऐसे याद रखिएंगे क्योंकि वैसे सिगरेट की लिखने चलोगे तो पता नहीं क्या ही लिख दोगे उसका बाकी याद रखने के लिए आपका याई है आप प्रॉपर तरीके से नॉट्स बनाएंगे ठीक है स्पैलिंग एरर से क्योशन्स काफी पूछे जाते है इसलिए आपका ये टॉपिक डाला गया है डिक्टेशन का टॉपिक अंके सिगरेट सिगरेट और फिर एट है नेक्स्ट आपका है कामोडॉर यहां पर कामोडॉर जैसे कि अपना एरफोर्स के अंदर पद होते है आपका कमांडर होता है आप एंडिये क्लियर करके जाते है तो उसमें आपका रहता है चीफ मार्सल, एरचीफ मार्सल, लेफिनेंट, ठीक है कर्नल तो उनके अंदर क्या होता है यह भी एक पद का नाम है कॉमडॉर और कॉमडॉर क्या है एरफोर्स के अंदर ही एक पद है रशिया के अंदर जैसे अपने यहां कमांडर होता है वहां कॉमडॉर होता है तो उस कॉमडॉर की स्पैलिंग भी आपका पूछी गई है competitive exams के अंदर सिगार, सिगार पीने वाली होती है भावया, मतलब आपको समझाने के लिए मैंने बोला कि सिगरेट जो है वो स्वास्ते के लिए हानिकारक होती है तो हमें सिगरेट या सिगार नहीं पीना चाहिए, तो सिगरेट की जब आप नाउ, ओकिजन, ओकिजन की स्पैलिंग हम बार-बार ओकिजन मनाते भी हैं, ओकिजन आते भी हैं और स्पैलिंग हमें उनकी नहीं आती है तो यहाँ पे देखिए, O-C-A-S-I-O-N इसमें सिंगल एस होता है जबकि हम कई बार डबल एस कर जाते हैं या फिर कई बार सिंगल एस कर देते हैं तो यहाँ पे आपकी प्रॉपर स्पैलिंग है O-C-A-S-I-O-N अकिजन उसके बाद है वेटरी नैरियन V-E-T-E-R-I वेटरी नैरियन N-A-R-I-A-N वेटरी नैरियन कोई भी पसू घर में बिमार हो गया है हम बोलते हैं O-C-A-L-D-E-VET मतलब पसू चिकिटसक को बुलाओ तो यह जो वेटरी नैरियन है वो क्या है पसू चिकिटसक है ठीक है और हम सोर्ट ज्यादा सोर्ट फ़र्म यूज करते हैं वाटसब चलाते चलाते आदत इतनी खराब हो गया है कि हम You को भी Only You में पूरा कर देते हैं Because को कॉज में कर देते हैं Okay का के लिख देते हैं वैसे हमने वेटरिनारियन को भी सोर्ट में हम वेट कह देते हैं जो कि गलत होता है क्योंकि वैट का मतलब तो क्या होता है वी इटी वैट इस वैट का मतलब होता है to study something in detail किसी चीज में detail किसी चीज को detail में आप पढ़ रहे हो तो उसको बोलते हैं वैट लेकिन हमने क्या कर दिया है हम इस veterinarian को ही वैट बोलने लग गए है तो यदि आपको पशुची किसी के बारे में बात करनी है तो आप पूरा veterinarian बोलिए क्योंकि वैट का मतलब तो क्या होता है to study something in detail ठीके इसके बाद देखिए vaccination vaccination टीका करन की जो spelling होती है वो होती है वी ए डबल सी आई एन ए टी आई ओन vaccination ये भी कई बार पूछी गई है vaccination की spelling इसमें डबल सी आता है आपका ठीके vaccination ठीका करन अब आपका है privilege पी आर आई वी आई एल इजी होता है privilege इसका मतलब होता है विशेश लाब प्रिविलेज विशेश लाब होता है ये privilege इसके बाद है आपका possession possession होता है अधिकार होना तो possession के लिए आप स्पेशिफिकली ध्यान रखेंगे इसमें दो जगह पे और डबल स डबल स आता है ठीक है possession पी ओ डबल स इडबल स आई ओ अन पोजेशन अब देखिए pilgrimage पिल्ग्रिमेज के अंदर पी आई एल पिल और ग्री जी आर आई ग्री मेज पिल्ग्रिमेज पिल्ग्रिमेज होते हैं तिर्थ यात्रा से रिलेटिड वर्ड है तिर्थ यात्री पिल्ग्रिमेज पिल्ग्रिमेज भी आपका पूछा गया है और फारेंहाइट ये देखिए फैरेंहाइट के अंदर आपका टेंप्रेचर को मापने के लिए आप डिग्री सेल्सियस भी यूज करते हो ठीक है कैल्विन भी यूज करते हो उसी तरीके से आपका रहता है फै नहीं आता होता है तो Fahrenheit की Spelling आपको पूछ लेते हैं तो Fahrenheit की Spelling में ध्यान रखेंगे F-A-H, Fahrenheit, Ren, R-E-N और ये लास्ट क्वाल आपको ध्यान रखना है, H-E-I-T होता है, Fahrenheit, ठीक है, Fahrenheit नेक्स्ट आपका है Buffalo, Buffalo की Spelling मतलब हम दूसरी क्लास से पढ़ते आते हैं, लेकिन फिर भी हम Buffalo गलत लिखते हैं, हम लगा देते हैं W, लगाते हैं ना, B-U-F-A-L-O, यहां पे simple W नहीं होता है, यदि W लगाते हो तो वो आपकी Spelling गलत हो जाती है, तो Spelling लिखेंगे B-U-F-A- Buffalo, ठीके, एक बार नॉट डाउन कर लेंगे सभी Spelling को, एक सेके, हाँ, नॉट कर लेंगे सभी, बुके की Spelling भी कई बार पूछ ली जाती है, और यह रहता है B-O-U-Q-U-E-T, बुके नेक्स स्लाइड देखिए, यह अपका है, जैसे एक वर्ड होता है, एक बार यह ठाइड अब है, लुके अब दिस वर्ड is is millennium, हमें पता है कि दस साल की समु को decade बोलते हैं, सो साल की समु को century बोलते हैं, और millennium का होता है हजार साल का समु जो होता है वो आपका millennium होता है, millennium की Spelling आप से पूछी जाती है, double L और double N इसमें आता है M I double L mil और E double N I um होता है इसमें यह आप दिहान से करेंगे उसमें क्या देंगे M I L और कई में आपका single L दे देंगे किसी में आपका single N दे देंगे तो वो चीज़ आपको दिहान रखने है double L होता है और double N होता है ठीक है? अवनीत, are you getting? Okay, now bouquet B O U Q U E T जो आपका फूलों का गुल दस्ता होता है उसे बोलते है bouquet और bouquet की spelling आपकी होता है B O U Q U E T ठीक है अब देखिए commission की spelling C O M I double S I O N होता है इसमें आपका M B double होता है और S B double होता है M B double होता है और S B double होता है commission ठीक है यहाँ पर लिखे देखिए commodore C O M M O D O R E जो आपने पीछे भी करी है commander की spelling वही है यह और vacuum vacuum आपसे पूछा जाता है बहुत बार repeat होता है क्योंकि students क्या करते हैं double C कर देते हैं V A double C U M बोलते हैं वो ठीक है लेकिन आपका है क्या यहाँ पर V A C U U M V A C U U M vacuum ठीक है अब इसके बाद है आपका tuition यह मैंने आपका starting में ही बताई थी millennium आखे देखिए डियर millennium simple 10 सालों की समूं को एक ताहां I am explaining again listen carefully look at this 10 सालों की समूं को क्या बोलते हैं century बोलते हैं और आपका है यह millennium millennium होता है millennium का word का meaning आपका होता है 100 साल millennium का word का meaning है 1000 साल का समूं 1000 साल के समूं को millennium बोलते हैं ठीक है और यहाँ पर आपको इसकी spelling में particularly यह चीज़ द्यान रखनी है कि double L आता है और double N आता है ठीक है ओके गुद आफ्टरनून सानू now millennium हो गया है क्लिया is it clear to you एक ताम सुड़क प्रोसीड millennium होता है 1000 साल का समूं ठीक है अब आपका कमेटी की स्पेलिंग यहाँ पर कमीशन और कमेटी इन दौनों को आप याद रखिये दौनों में डबल M आता हैं कमेटी सी ओ डबल M आई डबल T डबल E कमेटी के अंदर आपका डबल M होता है और डबल T होता है और डबल E भी होता है खास त्यान रखेंगे अब देखिए यह मैंने आपको लास्ट लाइड में भी बताया था एक तो गोरिला होता है जानवर और एक गोरिला होता है आपका युद कला पाड़ों में चिपचिप के तीर चलाने वाली एक कला होता है युद कला और उसे बोलते हैं गोरिला वार जैसे कि वह वाले राजा तो गोरिला वार में निपुन थे एक्सपर्ट थे प्राफिशियंट थे ठीके तो यहां पे देखें इस गोरिला के लिए आपका ये वर्ड है युदकला के लिए और जानवर की जो स्पैलिंग है वो ये वाली है ठीक है तो इनका भी एक दूसरे की जगह पे वो यूज कर देते हैं जबकि आपको पता होना चाहिए पर्टिकुलर वर्ड का मिनिंग का है और पर्टिकुलर वर्ड की स्पैलिंग का है यहां पे देखिए कालोनल और करनल जैसे मैंने अभी बताया था आपका की एरफोर्स एंडिया अधिया अधिया आप टेस्ट करके जाते हैं आपको सैसन अच्छा लग रहे हैं देखिए क्वालिटी होनी चाहिए में चीज है आपको कुछ अटलिस्ट आप तीस मिनट भी हमारे साथ जुड़े हैं तो उसके अंदर आप कुछ सीख के जाएं यहां पे आपने तीस मिनट दिया है मेरा मॉटिव यह कि मैं आपको 60 स्पैलिंग्स आपको नहीं सिखा हूं ठीक है मॉस्ट रिपीटेड स्पैलिंग्स हैं यहां पर आए कालनल हम बोल देते हैं करनल सर है ना कि जैसे करनल सर से बात कर लो एक बार तो करनल वहां पर बच्छे आपका यह वाला करनल नहीं होता है जो पद का नाम है वो यह है यह आपका पद का नाम है और इस करनल का मतलब क्या होता है जो के ए आर एन ए ल होता है यह होता है गेहूं का छिलका यह वाला करनल आपका है गेहूं का छिलका ठीक है कॉलोनल एक पद का नाम है जो पद का नाम आप जहां भी बोलते हो तो आप कॉलोनल बोलेंगे और जो करनल आप यूज करते हो वो क्या होता है वो तो होता है गेहूं का छिलका ठीक है आपके एक तान तान बेट गुड़ लग फोर यूर ब्राइट फ्यूचर गुड़ लग कीप कंटीनिव इद उस नाव सूपर फ्लोर्स सूपर फ्लोर्स क्या होता है सबसे पहले तो मैं आपको इसका मेनिंग भी क्लियर कर दूँ नेलों इंगल्स के अंडर सूपर फ्लो लॉट है क्योंकि इंगल्स यह बोलता है कि मतलब अक कम से कम पेज और कम से कम इंक यूजिस करें ठीक है लेकिन हम मैं कि उक्वित ज़्यादा बोल नहीं है हमने ब्रेदर कॉसucci के अंदर आपका का कजन के राम मेरा था-फowitz अप्र Film को क्या चर्जिस्टर ये लत और जो वाले words जो है, वो ssc उनको एक error की तरह है treat करता है, ठीक है, तो आप cousin के साथ brother नहीं लगाएंगे, cousin के साथ कहीं भी sister नहीं लगाएंगे, ठीक है, इसी तरीके से देखो, हम बोलते हैं कि you bloody cheater, तो cheater वर्ड ही नहीं यह इंगिलिश में, दोखा और धोखिबास, दोनों के लि आ पिक पाकेट और नहीं होता है't पिक पाकेट होता है। सेम आपका और भी कई जगे जज़े हैं जहां पे हम सूपर फ्लोस यूज करते हैंज ठीक है। सूपर फ्लोस में आपका जैसे कि हम बॉल देते हैं कि ओके टIll me what is your Consensus Opinion जब कि consensus का मतलब ही क्या होता है इस consensus का मतलब होता है यह opinion है वेखिए आपको किसी भी टापिक पर डिसकस करने को दिया है या ऐसा कुछ और बाद में मैं आके काओं आपका सामुहिक विचार का मिनिंग लिए हुए है तो इसके साथ आपको opinion लगाने की जरुरत ही नहीं थी ठीक है अब दिखें आपका सूपर फ्लोस पे हम बात कर रहे थे सूपर फ्लोस होता क्या है सूपर फ्लोस आपका होता है सूपर फ्लोस यानि कि इंग्लिस में यूज किये जाने वाले वो वर्ड्स जो की unnecessarily हम यूज कर रहे हैं की जरुरत नहीं है उनको हम सूपर फ्लोस बोलते हैं ठीक है अननाओ पैरासूट देखेए पैरासूट पी-ए--ा-र-a-c-h-u-t-e होता है पैरासूट ये आपका पैरासूट की स्पैलिंग है पैरासूट पी-ए----ा-र-a-c-h-u-t-e पैरासूट ठीक है देखेए ये आपका ch-u यहां पर कई सारे words ऐसे होते हैं, जहां पर CH जो है, वो से की sound देता है, जैसे कि आपका सेंपिन, ठीक है, जैसे कि आपका साइवलरी, इन words के अंदर आपका CH से यह spelling सुरू होंगी, जिर कि यह sound S का बेंगी, तो यह चीज आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है, अब 12 की spelling, TWE, LF यह भी आप द्यान रखेंगे, जो अभी तक सिर्फ समझ रहे थे वह लोग एक बार नॉट डाउन कर लेंगे स्पेलिंग्स को उसके बाद हम आगे कंजेंग्सिन का टॉपिक हमारा आगे चलाएंगे क्योंकि डिक्टेशन आपको इतनी जादा स्पेलिंग्स एक क्लास में त तो थोड़ा-thोड़ा कर के डिक्टेशन चला पर रहेंगे मालीझिस prefix में यहां पर एक बार कशकी क्ष सही और नॉछ समीं इसके बाद हम पनडन कर रहें पर्रह में चैनर स्वाराएंगर्आइखंण कर रहें आउज जैसी जरुज़्छ रहें करेंगे तो थोड़ा-फर ह कि अपने कि अपने अगल सपते हैं तोपिक है तो आपका टॉपिक है वह हम कर रहे हैं कांजिंग्छिन का टॉपिक सबसे पहले तो कंजंग्शन की स्पेलिंग भी आप अच्छे से करना ठीक है दीपक काली रामना I hope you are enjoying this session comment करेंगे आप लोग यदी आपको अच्छा लग रहा है कंजंग्शन कंजंग्शन क्या होते हैं इंग्लिस के अंदर हमें connectors की जरृत होती है Linkers की जरृत होती है हमें दो शब्दों को जोड़ने के लिए या दो sentences को जोड़ने के लिए Conjunctions की जरृत पड़ती हैं ठीक है Conjunctions में आपका जब से माज लिजिए मैं यह बोलू कि राम एंड की जरूरत पढ़ी राम और श्याम को जोडने के लिए किस जरूरत पढ़ी एंड की जरूरत पढ़ी ठीके तो कंजिंग्संस क्या आपके टाइप रहते हैं सिझा चाप्स में आप काता है automat pinoses कॉडिने टनेक्सिंट्स और कोर्रेलेटिव नगेंसिंस ठिक कि कॉडिने इनडिपेन्डनट चीजों को जोडती हैं ठीक है, एक ता, coordinate conjunctions, दूसरा रहता है आपका subordinate, subordinate conjunctions, और एक रहता है आपका correlative, correlative conjunctions, ठीक है, आप देखिए, coordinate conjunctions में आपके वो one word type के आजाते हैं, जिनके अंदर आपका क्या होता है, जैसे की and हो गया, ठीक है, yet हो गया, but हो गया, एक एक वर्ड के वो conjunctions, जो की दो independent चीजों को जोड़ेंगे, ये independent sentences को, ये आपका independent conjunctions को जोड़ते हैं, वो independent sentences को जोड़ते हैं, या फिर वो क्या करते हैं, वेरी गुड, वेरी गुड भव्या, अब देखो, आपका क्या है, independent sentences को जोड़ेंगे, या तो, या आपका words को जोड़ेंगे, या फिर ओ सकता है, phrases को जोड़ते, कंजंग्सिन का काम होता है, या तो दो शब्दों को जोड़ना, या दो वाक्यों को जोड़ना, या दो वाक्यांसों को जोड़ना, ओके आदित्य बिल्कुल यह आपका भवया यह sentence भी जोडते हैं और words को भी जोडते हैं और यह phrases को भी जोडते हैं ठीक है जैसे मैं आपका यह लिख दूँ राम एंड श्याम यह देखिए बच्चे आपका यह एक word है यह एक word है दो शब्दों को जोड़ दिया आप माल लिजे दूसरा मैं लिखूँ राम एज है आपका और वेज कोल जा रहा है यह एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस अपने आपमें पूरा सेंस देता है राम इस हैपी और यह भी एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस है He is going to school इसका भी अपनाई कर्थ है तो एक तरह से यहाँ पे क्या है Coordinate Conjunction and लगा रखा है ठीक है यहाँ पे दो सब्दों को जोड़ा यहाँ पे दो sentences को जोड़ दिया है ठीक है Subordinate क्या होते है Subordinate होते हैं जो एक दूसरे पे depend होते हैं ठीक है वह पढ़ता है ताकि पास हो जए ठीक है He work hard so that He can pass in the exam और correlative होते हैं आपके जो जोड़े में पाए जाते हैं जोड़े में पाए जाने का मतलब क्या है जिनका payer होता है यानि कि जैसे कि आप देखो सबसे पहला आपका सबसे फर्स्ट रूल आपका conjunction का क्या कहता है जिसे कि as so as ठीक है so that यह आपके conjunctions है not only but also either or neither nor इनको आप not भी कर सकते हैं either का pair होता है और के साथ neither neither nor होता है either or होता है not only but also ठीक है और इसके अंदर आपका रहता है नौ सूनर इसके ओपर बहुत क्योशन बनते हैं नौ सूनर और यहां पे लगा होता है टी एच ए एन कहीं कहीं पे आपको टी एच एन लिखके देते हैं और उसे आपको क्रास कर देना है यदि टी एच एन दे रखा हो तो उसे भी आप गलत कर देंगे ठीक है इन सबी के साथ आपका जुडता है भेन इन सबी के साथ आपका कौन सा कंजंक्शन आता है वैन कंजंक्शन आता है एक और चीज यहां पे आप स्पेसिफिकली आद रखेंगे हार्ली और स्कार्सली इनका मतलब क्या होता है जिसे मैं हार्डली मुवी देखने जाती हूं यानि कि मुश्खिल से ठीक है यहार्ली, स्कार्सली, रेरली, बेरली यह जो वर्ड्स हैं आपके यह होते हैं मतलब Negative Word यह अपने आपमें Negative Word है Seldom is also one of them और यदि ये conjunction का ये किससा आपका यूज़ कर रखा है तो second conjunction आप इसमें वाक्य को जोड़ने के लिए जो conjunction यूज़ करते हो वह होता है when conjunction ठीक है तो when आप इसमें यूज़ करेंगे not करते चलेंगे इनको साथ साथ अभी ते आवनी इनको प्रापर तरीके से आप not करो क्योंकि conjunctions के topic में बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है एस एस का जोड़ा एस के साथ होता है so as होता है so that होता है ठीक है इस तरीके से आप इनको एक बार not कर लेंगे thank you नन की सोर्यादाव I hope you will enjoy the session जुड़े रहे देखिए as as है so as है particular यह मत सोचे कि यह यहां पर बोर्ड पर लिख दिया और खतम हो गया यहां पर पर इस conjunction को उठा के हम discuss करेंगे कि इसका कहां पर यूज है किस तरीके से इससे question बनता है either or से कैसा question बनता है neither not से कैसा question बनता है आपका weather और और का भी जोड़ा होता है weather और वैसे तो if और weather एक दूसरे को replace कर सकते हैं लेकिन यदि आपका subordinate clause के अंदर आपका और दिया हुआ है तो आपको जोडने के लिए क्या यूज करना होता है वैदर जोडना होता है ठीक है जेश्री श्याम जेश्री राम रेनी शर्मा I hope you will enjoy देखिए not only और but also इसका मतलब होता है यह नहीं बलकि यह भी not only but also not only but also के साथ एक बहुत ही अच्छा रूल है और वहां से बहुत साथ ज्यादा के बनते हैं क्योंकि इसके साथ यह रूल होता है कि not only से पहले जो part of speech आपने यूज किया है ना वही part of speech आपको but also के बाद भी पहले भी करना होता है और इनको क्या करेंगे दूसरी जगह पर वो लगा देंगे वहीं से क्या बन ज चीजों की comparison हुई teaching और swimming की तो यहां पर एक हिस्सा तो वह है जो teaching से पहले आपका और एक हिस्सा आजाएगा आपका swimming से पहले ठीक है तो इसका नतलब यह है कि यदि not only से पहले वही चीज़ आएगी जो but also से पहले आ रखिए यदि but also से पहले कोई verb दे रखिए तो not only से प but also के पहले आपको कोई ing form में कुछ दिया हुआ है तो उससे पहले भी आपको ing form में देना पड़ेगा उससे पहले noun है तो यहां भी आपको noun लिखना पड़ेगा कहने का मतलब क्या है कि जिन दो चीजों की comparison होती है वो तुरंत उससे पहले लिखे जाते है ठीक है इस टू के साथ जोड़ा होता है ठीक है सच that होता है एक आपका so that V1 बनता है इसका ताकी इसका मेंनिग होता है ठीक है इंकाम वन करेंगे एक बार जस्ट एक बार, नॉट कर लेंगे आदीट नॉट करें इसको इसके अंदर कंजंग्सिन का सबसे इंपोर्टेंट रूलम बोल रहे हैं अभी देखिए जैसे कि यहां कोई आपको सब्जेक्ट दे दिया और बीच में हमारे इन कंजंग्सिन में से कुछ है जैसे कि as well as, as soon as, with, along with, like, unlike, supported by guided by, headed by, led by, together with, besides ठीक है इनके साथ आपका रूल क्या होता है वो हम देखेंगे यहां पे कोई भी सब्जेक्ट दे रखा है और इन कंजंग्सिन में से कोई एक कंजंग्सिन इन्हों ने उठा लिया ठीक है तो यहां पे देखिए यदि इस तरीके से फॉर्मेट है एक सब्जेक्ट है उसके तुरंत आपका इन कंजंग्सिन में से कोई कंजंग्सिन है और आपका सब्जेक्ट तू दिया हुआ है तो आप क्या लिखेंगे यहां पे आपकी जो हेल्पिंग वर्ब आएगी या आपकी जो वर्ब आएगी वो किस के भी हाफ पे होगी that will be according to subject one यहां पे आप प्रॉपर लिख देंगे कि यहां पे यहां आने वाली helping warm subject one के according आती है इसके उपर हम questions करेंगे देखें पहले आपका लिखा हुआ है subject one उसके बाद यह conjunctions और subject two तो उसके तुरंत बाद आप जो तुरंत बाद आप जो भी helping verb या verb यूज़ करने जाओगे तो आप किस के भी हाफ पे लिखोगे subject one के भी हाफ पे लगती है वो ठीक है subject one अपने साथ जो verb या helping verb लेगा उसी के according आपकी helping verb आएगी ठीक है आपका conjunctions मैं repeat कर दे रही हूँ as well as, as soon as, with, along with, like, unlike, supported by, besides, guided by, headed by, accompanied by, led by, ठीक है यहाँ पे आपका subject two है और यहाँ पे not करवाय गया आपको कि जो helping verb या verb इनके बाद आएगी वो हमें इसको देखके लगानी है कि यहाँ पे singular आपका है तो हम क्या लगाएंगे singular है तो singular के हिसाब से और यहाँ plural है तो हम plural के हिसाब से helping verb लगाएंगे एक बाद नौट कर लेंगे इस rule को उसके बाद आगे चलते हैं झाल झाल देखियें, दन? ओगे नो? ओके C C C together with her friends is या आ coming to this party first sentence आपका है, इसको answer करेंगे आप लोग एक ता सर्मा, आप लोग इनको reply करेंगे देखियें, C together with her friends वहें अपने दोस्तों के साथ is या आर में से आपका option है coming to this party वहें अपने दोस्तों के साथ इस party में आ रही है माइक में उट कर देना जुआ क्वा आखा गगे जुआ होगा, आओके वारी गुड अदिते शेंग, वारी गुड वारी गुड रेनू अपका भी वारी गुड देखिये, हमने अप़ी अपू क्या सिखा था यदि यहां together with हैं तो यहां आने वाली वर्ब जो हैं वो जो भी वर्ब या helping वर्ब आप यूज़ कर रहे हो तो वो किसके भी आफ पर आएगी यहां पर हम देखेंगे कि हमारा subject 1 क्या है very good Avni, very good everyday class का session रहता है, everyday नहीं होती है, Saturday रहती है class देखिए, first, first जो आपका subject है, इसी के according आपकी helping verb आपको लगानी है और यहां पर हमारा answer क्या हो जाएगा, is हो जाएगा, इसी sentence को यदि मैं ऐसे लिख दूँ his friends, as well as he, is या आर में से आपको choose करना है, guilty अब आप बताएगे क्या आएगा his friends, यह आपका subject 1 है, और as well as हमारी उन conjunction की list में से उठाया गया है और he हमारा subject 2 है, तो helping verb हम क्या करेंगे यहाँ पर, बताएगे, response देंगे, आपके response से energy मिलती है very good, यहाँ पर देखिए, his friends, his friends यहाँ पर क्या है, subject 1 है, और he हमारा subject 2 है, और यह हमने देख लिया भई, हमारा उनी conjunctions में से उठाया गया है, सभी लोग response करेंगे भई, आदिते है आवने, आपका correct है, his friends के according यहाँ पर हमने क्या लिखा, R लगाया, is नहीं लगाएंगे, ठीक है, next sentence लिखिया है, very good, Aditya, very good, क्योंकि देखो, आपने एक rule किया है, उस rule के उपर आपने तीन या चार example कर लिया, आपको उनको implement करना आ जाएगा, very good, Renu Sarma, very good, very good, M.D. Asif, and now, एक example हम और कर लेते हैं, एक second, आपका उनमे एक conjunction छूट गया था, वह भी add कर लेंगे, इसमें and not भी होता है, यह रह गया था, आप not कर लेंगे इसको भी, यदि किसी sentence में and not भी आया हुआ है, तो भी यही rule follow होता है, okay, okay, सुबं आपका भी सही answer लेखिये, मानली जी लिखा हुआ है, he and not his parents, is या आर, coming today, यदि यह sentence आपका दिया जाते हैं, इसमें आप क्या answer करेंगे, बताएए सबास, he and not his parents, is coming या are coming today, बताएए, next day आपका, very good आरित्ते हैं, very good, इस आएगा इसमें, क्यों आएगा, क्योंकि देखो, आपका ये तो हुआ subject 1, ये हुआ हमारा conjunction, sorry, ये and not है, देखिये, ये हमारा conjunction है, very good, एक तापका भी correct है, ये हमारा subject 2 है, ठीक है, तो जहां कहीं भी देखो, हमने एक रूल पढ़े, चाहे आप कम पढ़ो, लेकिन, okay, good, let me, देखिये, आपका, चाहे आप एक रूल पढ़े, लेकिन उसके उपर जो question आया, वो अटकना नहीं छिए, आपने अभी अभी क्या पढ़े, very good, सुभं, आपका भी correct है, अधित्या का भी correct है, अधित्या का भी correct है, very good, देखिये, आपने अभी अभी क्या पढ़ा है, एक subject ये है, और एक subject ये है, यदि बीच में आपका, आपने एक list पढ़ी है, उन conjunctions की, यदि उन conjunctions में से कुछ भी आता है, तो हम उसके साथ आपका, subject 1 को देखते हुए answer देंगे, है ना, very good, आपका भी correct है, देखिये, ये आपका subject 1, ये आपका subject 2, और ये अपना वही वाला conjunction की list में से उठा रखा है, same यहाँ पे आपका, शतित से नहीं, आपका भी सही है, यहाँ पे देखिए, ये वही conjunction, ये subject 1 और ये 2, यहाँ जो helping web आ रही है, वो इसके coding आई थी, यहाँ भी आपका किसके coding आएगी, इसके coding, और राम के साथ क्या लगता है, इस लगता है, तो आर तो हो नहीं सकता है, ये भी नहीं हो सकता, ठीके, दोनों examples को आप कर लो, किसी को भी, koई भी क्योरी है, जाया आप internet से पढ़ रहे हैं, जाया आप किसी भी book से पढ़ रहे हैं, आप पूछ सकते हैं, ठीके, जितना जिस-जिस topic से जो आपका rules कराए जा रहे है, यदि ये rules आप अच्छे से करते हैं, तो आपका किसी भी बुक को उठा के आप प्रक्टिस सेट लगाई है आप कर पाओगे ठीक है एक बार नॉट करेंगे नेक्स रूल करते है नॉट कर लीजिए और देखिया अब अब देखिया, एश एस और सो आप नीट, लुक का मिवन एक भी उस त्व्साइब समुप़ आफ ङंद। as as और so as जैसे आप ये conjunctions जहां पर भी आप देखोगे सबसे पहला इनके साथ क्या रूल होता है कि इनके साथ positive degree का adjective आता है positive degree इनके बीच में यहां पर यहां की बात हो रही है आपका positive degree से क्या मतलब है positive degree से मतलब है आपका देखिए जैसे की होता है न यह होता है good, better, best यहां होता है आपका tall, taller, tallest ठीक है तो देखिए यह तो होती है positive degree सुरू-सुरू वाली होती है न वो होती है आपकी positive degree बीच वाली होती है आपकी comparative degree और जो last की होती है वो होती है आपकी superlative degree ठीक है ओकी स्वेता continue करो देखो इसका मतलब क्या है इस rule का मतलब क्या है वो आपको क्या देंगे इनके बीच में comparative degree डाल के देंगे वही गलत हो जाएगा ठीक है जैसे लिख दिया जाए as greater as या as bigger as ठीक है या फिर आपका so as के बीच में आपका comparative degree डाल दें तो यहाँ पर दिक्कत क्या है कि इनके बाद आपका कभी भी इनके बीच में और कोई degree आए नहीं सकती ठीक है इनके बीच में आप लिखोगे तो वो सिर्फ और सिर्फ क्या होगी यहां पे यहां पे लिख होगा कि इसको अटाओ क्योंकि as-as के बीच में हमने क्या पड़ रखा है एज-as के बीच में आना है आपका सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव डिग्री यह e-r और e-s-t वाली तो आई नहीं सकती ठीक है ना ही आपका यह हो सकता है मानली ची यह लिखा हुए आपका as, better as यह भी गलत हो जाएगा क्योंकि हमने अभी-अभी क्या देखा as-as के बीचे सिर्फ पॉजिटिव डिग्री आती है लेकिन आपकी better क्या है better तो आपकी comparative degree है तो आपका यह गलत होगा और इसकी जगह पे क्या लिखेंगे good लिखेंगे as good as ठीक है तो छोटा सा rule था आपका कि as, as और so, as के बीच में positive degree का प्रियोग किया जाता है ठीक है rule क्या हो जाएगा as, as तथा so, as के बीच में सिर्फ और सिर्फ positive degree का adjective आ सकता है okay, okay, next rule थेखिये यहां पर भी एक छोटा सा rule है और यह क्या है देखिये, okay, satis, okay, एक ताम, देखिये अब देखिये, as, as और so, as, ठीक है as, as का प्रियोग कहा होता है, so, as का प्रियोग कहा होता है देखो, आपका as, as यह दोनों है तो comparative, comparison दिखाते है comparison जैसे कि वो भी आपके ही इतनी अच्छी है she is as good as you, जैसे मैंने लिखाम, she is as good as you ठीक है, यहाँ पे एक positive statement थी, positive statement के अंदर मैंने affirmative होती है, साधारन statement, कोई भी simple statement है उसके साथ, और आपका negative statement, दोनों के साथ क्या होता है as, as का प्रियोग किया जाता है, ठीक है so as का प्रियोग affirmative में नहीं होता, इसका प्रियोग आता है आपका सिर्फ और सिर्फ negative sentences में, क्योंकि हम ऐसा बोलते हैं कि नहीं, वो उतना भी intelligent नहीं है जितना कि आप उसे सोचते हो तो तब आप so as लगाएंगे, ठीक है यदि इसमें आप so as लगाने लगएं तो यह देखो आप so good as you तो यह sentence आपका गलत हो जाएगा यहां पर ठीक है? क्योंकि आपको rule को समझने है अच्छे से देखो, c is so good as you नहीं बोलेंगे भई क्योंकि आप यह दिश को ऐसे लिखते है न c is not so good as you तब आपका यह सही हो जाता कि वो उतना अच्छा नहीं है जितना कि आप है ओके? ठेंक यू मनी सिंग, हेलो देखें यहां पर आपका क्या है? कि यह एक affirmative sentence था और affirmative sentence ने आपने so as use कर दिया इसलिए यह गलत हो गया और आपका c is not so good as you यहां पर यह sentence correct आपने क्यों करा? क्योंकि एक negative statement है statement आपकी positive है तो सिर्फ आप as as use करेंगे statement आपकी negative है तो आप so as use करेंगे हाँ, as as का प्रियोग आपका positive और negative यहां रखेंगे, ठीक है? not कर लेंगे इस rule को भी so as का प्रियोग affirmative sentences में नहीं होता है सिर्स negative में होता है और as as का प्रियोग आपका affirmative और negative दोनों में किया जाता है not कर लेंगे, nots बनाते चलेंगे proper और कहीं से भी कुछ भी समझ में ना आए आप repeat कर वा सकते है, no issue not करेंगे done, हो गया है सभी का? अवनीत, अदित्ते okay, सुभम okay now अब हमने एक छोटा सा पड़ा था मैंने बताया भी था इसके बारे में not only or but also इससे आपका question किस तरीके से पूछा जाएगा पहली बात तो यह not only or but also यह conjunction आपका correlative conjunction है जो पेयर में होते हैं correlative conjunction होते हैं और इसके साथ आपका जो rule होता है वो क्या होता है कि इसके साथ जो part of speech होता है वही इसके साथ होता है यहां पे दिखिए यह लिखा हुआ है ओके negative में एकता not लगा मिलेगा और positive में not नहीं मिलेगा पैचान यह है affirmative क्या होता है साधारन वाक्य है जो कि जैसे मैं school जाता हूँ साधारन वाक्य है एक affirmative sentence है और negative क्या हो जाएगा मैं school नहीं जाता हूँ तो जिस sentence में आपको not लगा मिले वहां पे आप so as use करेंगे और यदि not नहीं लगा रखा है तो वहां पे आप as as use करेंगे आउके आउके हलो अनुष्का हलो यहां पे देखिए इसके साथ rule क्या है not only और but also एकता आपके लिए clear हो आएगा देखिए इसमें क्या होता है कि आपका जो साधारन वाक्य होता है उसको मैंने affirmative नाम दिया है और जो आपका negative वाक्य होता है उसको negative, negative में आपको not मिलेगा उसमें आपको not नहीं मिलेगा in case आप not लगा भी रहे हैं और वहां पे भी आप so as use कर रहे है so as तो आएगा उसमें तो आपका simple में आपको so as नहीं लगाना है ठीक है okay negative में दोनों conjunctions में से कौन सा आएगा negative में so as भी सही है और as as भी सही है यहां पे जो question बनेगा वो क्या बनेगा कि वो positive statement बनाएंगे और positive statement के साथ आपका so as देदेंगे वहां पे आपको गलत करना है ठीक है okay मालीजी आपका यह देदेंगे c is c is so c is so intelligent as you क्या यह sentence आपका correct है c is so intelligent as you बिल्कुल साधारण वाक्य था कोई not what नहीं था फिर भी इना उने so as लिखा है तो comparison के लिए आप as as लगाएंगे ना कि so as देखें c is so intelligent as you यहां पे so और as क्या यह correct है यहां पे error है और error क्या है कि so as का प्रियोग तो सिर्फ negative में होता था आपको as as करना होगा यह ठीक है हां very good very good satis very good subham very good sniha very good तो यहां पे बात क्या है कि negative sentence में so as आता है positive sentence में आपका as as आता है आप देखें आप देखें क्या आओ क्यों अब देखें not only और but also के लिए आपका क्या rule है वो देखें यहां पे not only but also इनके साथ rule यह है कि इनको same part of speech आना चाहिए same part of speech आना चाहिए means देखें same part of speech यानि कि not only के बाद यह दी 2 plus V1 है तो इसके तुरंत बाद भी 2 plus V1 होना चाहिए infinitive दोनों की साथ इसके साथ यदी ING वाली कोई चीज है तो इसके साथ पी ING वाली कोई चीज होनी चाहिए इसके साथ यदी verb दे रखी है तो यहां भी अपनी verb होनी चाहिए इसके साथ कोई noun दे रख है तो यहां पे भी क्या होना चाहिए noun होना चाहिए यानि कि जो part of speech आपका यहां दे रखा है वही part of speech आपका वहां होना चाहिए यह rule होता है आप देखिए यहां पे rule आपका क्या है same part of speech का मालनी जे मैंने यह दे दिया not only he cheated his parents but also his friends माली जी ऐसा आपका दिया हुआ है ठीक है यह session ज्यादा देर तक YouTube पे नहीं चलेगा आप लोग like subscribe करिए और जितना ज्यादा हो सकता है आप share करिए क्योंकि पूरा content तो आपको YouTube पे नहीं मिलेगा यदि आपको classes continue करनी है आपको topic को आगे भी पढ़ना है करिए और आप लोग इतना support कर रहे हो इतना प्यार मुझे YouTube से मिल रहा है इसके लिए बहुत बहुत thank you यहां पे देखिए not only he chattered his parents but also his friends यहां पे आपका sentence क्या कह रहा है उसने केवल अपने मातापिता को ही नहीं अपने दोस्तों को भी धोखा दिया तो बच्चे मैंने आपको क्या बताया कि जिन दो चीजों की comparison आप कर रहे हो एक इससा तो उससे पहले लगा दो दूसरा इससा उससे पहले लगा दो तो यहां पे आपका वेरी गुड़ सुह हम बहुत बढ़िंड़िया वेरी गुड जाकिया एर्र क्यां कि बट औल्सओ बढ Kir ElFil इससे पहले लगा दो दोस्तों से पहले इसससे पेले बट तो दोस्तों से पहले दो ब्ट और यहां पे दो दो तो उसके पयरेंट से पहले लगा चीह तो यह समस्रेशा तो He cheated, इसको rewrite कर रहे हैं sentence को, तो यह हो जाएगा, he cheated not only his parents, but also his friends, यह हो जाएगा. तो इस sentence का, जो सही है, वो यह हो जाएगा, thank you, प्रीच सर्मा, thank you, thank you very much, देखिये, he cheated not only his parents, यहाँ पे आमने his parents से पहले not only लगाया और his friends से पहले but also लगा दिया, क्योशन ऐसे ही आजाएगे, यदि मैं आपको यह बोल दूँ कि, not only I come here for swimming, but also for teaching, तो बच्चे आपका swimming वो teaching की comparison हो रही थी, तो not only मैंने लगा दिया, I से पहले तो वो गलत है, फिर यहाँ पे sentence क्या बनेगा, I came here not only for swimming, but also for coaching, है ना, तो यहाँ पे बात क्या है, कि जिन दो चीजों की आपकी comparison होती है, उनसे तुरंट पहले यह चीजे लगते हैं, तो यहाँ पे यह गलत इसी लिए था, ही से पहले इनो नहीं लगा रहा रहा था, तो आपको यह अपने रियर्रेंज कर दिया है, यहाँ पे, ठीक है, किनी बेर का सेशन हो रही है, सर्थ, आओके, you have five more minutes, एक बार नॉट कर लेंगे, इसके बाद आगे करते हैं, इस सेंटेंस से आप और बैटर समझ पाएंगे, यहाँ पे देखिए, अच्छा, अच्छा, संग्वन सा वास करें हैं, देखिए, sit either quietly or go away, मैंने आपको जो सेंटेंस आपका not only but also में जो concept आपको बताया है, वो concept आपका सारे के सारे correlative conjunctions फोलो करेंगे, जिसे कि आपका either or, neither nor, ठीक है, not only but also, जो यह दो-दो-दो से जो pair में आपके थे, वो सारे के सारे conjunctions आपका इस रूल को फोलो करेंगे, जो question आता है, वो जदातर आपका जदातर किंज से बनता है, not only but also से, either or, या नाइदर न और से बनता है, SSC के pet आपके concepts हैं, इनहीं से question उठाते हैं, ठेंक यू सती सेनी, ठेंक यू, now look at this, sit here quietly, आप चुप-चप बैठिये और go away, या चले जाएए, किन दो चीजों की बात हो रही है, एक तो sit और एक go, इन दो वर्ब की comparison हो रही है, कि या तो बैठो या जव, यानि कि sit और go, तो एक इसा, यानि कि हमारा यहाँ पे conjunction कौन सा है, either or, तो यह जिस से पहले आया है, वो चीज उससे भी पहले आएगी, या पे और किस से पहले आया है, go से पहले, यानि कि एक वर्ब से पहले, ठीक है, सेटरडे का रहता है, साड़े बारे से दो बज़े का एक क्लास है, और तीन से छे एक क्लास हो और रहती है, और कभी-कभी नौ से बारे वाला जो बैच है, उसके अंदर भी, उसमें हमारे काफी सारे टापिक्स जो हैं, तो नौ से बारे का भी इंगलिस की क्लास उसमें नहीं हो रही है, बाकी साड़े बारे से दो बज़े तक क्लास है, और हर से टरडे को हैं ये, तीन से छे भी आपकी क्लास रहती है, एक बार इसका अंसर आप देखते जाएंगे, ये लास्ट आपका क्यूशन है, आप इसको अच्छे से समझ लेंगे, इसका आपका देखिए, यहाँ आपका सिट से पहले आइदर आना था न, ये वर्ब है, ये भी वर्ब है, मैंने आपको बताएं था, एक से पहले यदि और ये वर्ब है तो दूसरे से पहले भी वर्ब, एक से पहले नाउन है तो दूसरे से पहले नाउन यहाँ पर देखिए, इसका री-डाइट करेंगे, ये सेंटेन्स यहा σε गलत है, यहां से हमारा सेंटेन्स क्या हो जाएगा, एदर सेट खौइटली और गौ अवे, तुरंत बाद वर्ब आ गई और आइदर के तुरंत बाद हमारी वर्ब आ गई है तो यहां पे देखिए आइदर sit quietly और go away ठीक है आइदर sit quietly और go away यह sentence का formation हमारा बिल्कुल correct हो जाएगा आप देखिए आइदर जो है वो इस वर्ब से पहले आ गया और जो है वो इस वर्ब से पहले आ गया तो यह अपने आप ही correct हो गया यहां पे आपका formation नहीं बन रहा था तो यह आपका गलत था ठीक है अखे दीपक अच्छा लगा आप सभी को थेंक्यू एवरिवन थेंक्यू थेंक्यू वेरी मच्च और किसी को भी मतलब आगे topic रीड करना है तो हमारे एप से जुड़िए एप में आपका पूरा का पूरा टॉपिक जो है वो कवर होगा अभी यूट्यूब के लिए इतना ही content काफी है और इतना सारा प्यार इतना सारा कॉप्रेट करने के लिए और हम से जुड़ने के लिए थेंक्यू वेरी मच्च थ झाल झाल झाल